हाय, नमस्कार किसान भाइयों, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे खेती किसान यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं एक और नई वीडियो लेकर आ गया हूँ आपके पास। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे अडामा कंपनी की ओर से आने वाली एजेल हर्बिसाइड के बारे में। तो इसमें कौन सा टेक्निकल पाया जाता है, किस किस फसल में इसका छिड़काव कर सकते हैं और इस हर्बिसाइड का छिड़काव करने से कौन कौन से खरपतवार ख़त्म हो जाते हैं और कितनी मात्रा में इस दवा का छिड़काव करना है फसल में और इसकी मार्केट प्राइस क्या है और इसका रिजल्ट कितने दिन तक फसल में बना रहता है और इसकी सावधानियाँ क्या हैं, तो पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आप बने रहिए वीडियो पर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई देरी के। एजेल हर्बिसाइड में टेक्निकल आपको प्रोपाक्यूजाफोप दस प्रतिशत इसी फॉर्म में यह टेक्निकल मिल जाएगा। और फसल की बात करें तो किस फसल में इसका छिड़काव कर सकते हैं, तो मुख्य रूप से चौड़ी पत्ती वाली फसल जैसे कि सोयाबीन, उड़द, मूंग, सरसों और सब्जी वर्ग की फसल की बात करें तो आप मिर्च, शिमला मिर्च, बैगन, गोभी, टमाटर और बागवानी फसल की बात करें तो आप अंगूर आदि फसल में छिड़काव कर सकते हैं। और फूल वर्गीय फसल की बात करें तो आप सूर्यमुखी फसल में इसका छिड़काव कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं किस किस खरपतवार को ये दवा कंट्रोल कर लेती है, ख़त्म कर देती है। तो मुख्य रूप से सकरी पत्ती वाले जितने भी खरपतवार हैं उनको ये दवा ख़त्म कर देती है, जैसे दूब घास, मकड़ा घास, सबा, सुनहरी घास, बट्टा घास आदि सभी प्रकार की यानी सकरी पत्ती वाली घास ख़त्म हो जाती है। सकरी पत्ती वाली खरपतवार पूरी तरीके से ख़त्म कर देती है ये दवा। तो किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं इस दवा के डोज के बारे में। तो आपको 30 एम एल प्रति पंप के हिसाब से इस दवा का छिड़काव करना है। और यदि एकड़ की बात करें तो आपको 250 से 300 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इस दवा का छिड़काव करना है 150 लीटर पानी के साथ। और किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं इस दवा के रिजल्ट के बारे में। तो आपको इस दवा का रिजल्ट करीब 18 से 20 दिन तक दवा का असर बना रहता है, यानी कि खरपतवार पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। और यदि अवस्था की बात करें तो किस अवस्था में इस दवा का छिड़काव करना है, तो जब खरपतवार में चार से छः पत्ती निकल आए तब आपको इस दवा का छिड़काव करना है। और यदि ज़्यादा निकल आए तो फिर इस दवा का छिड़काव करें तो लेकिन पीला पड़ेगा, खरपतवार पूरी तरीके से नष्ट नहीं हो पाएगा। और किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं इस दवा की मार्केट प्राइस के बारे में। तो आपको इसकी मार्केट प्राइस 250 एम एल आठ सौ से आठ सौ पचास रुपये में यह दवा उपलब्ध हो जाएगी। और आप अपने मार्केट में जाकर थोड़ा पता कर सकते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। और किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं इस दवा की पैकेजिंग के बारे में। तो आपको 250 एम एल, पाँच सौ एम एल और एक लीटर की पैकेजिंग में यह दवा मिल जाएगी। तो किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं इस दवा की सावधानियों के बारे में। तो आपको हवा की विपरीत दिशा में इस दवा का छिड़काव नहीं करना है और जब खेत में नमी हो तभी इस दवा का छिड़काव करें, सूखे खेत में इस दवा का छिड़काव ना करें।
और बच्चों की पहुँच से इस दवा को दूर रखें और धूप में इस दवा को ना रखें और हाथ में दस्ताने और मुंह पर मास्क लगाकर ही दवा का छिड़काव करें। तो ये रही कुछ सावधानियाँ इस दवा की। तो किसान भाइयों, यह वीडियो, यह जानकारी आपको कैसी लगी? वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने किसान मित्रों को ज़रूर शेयर करें, जिससे उनको भी ऐसी जानकारी मिलती रहे। और यदि किसान भाई आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट करें, तो मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। और किसान भाइयों, यदि आप हमारे youtube चैनल पर नए आए हो तो चैनल को कर लीजिए subscribe और पास में लगी बेल आइकन को दबा लीजिए ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो किसान भाइयों, मिलते हैं अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को मेरी तरफ से राम राम।